इस वीडियो में हम जो भी बात करेंगे completely education के purpose के हिजाब से करेंगे किसी भी type के buying या फिर selling recommendation बिलकुल भी नहीं है जिन भी share को हम discuss करेंगे इस वीडियो में सबसे पहले Nifty का weekly view से शुरू करते है weekly view में या फिर weekly के आखरी जो candle आपको बनी हुए दिखाए पड़ी है ये एक red candle है with dozy plus top के आसपास बनी है तो यहां से तीन चीज़ा हो सकती है जिस तरह से market ने एक अच्छी rally दी है और इस week में जो एक candle बनी है dozy candle है इससे आप somehow कह सकते है spinning top भी कह सकते है spinning top confirm हो जाएगा जिस हिसाब से next candle बनीगी पट यहां से जो यहां से expectation बनी है next week की जो कल से शुरू हो जाएगा यहां से कुछ consolidation की तरफ ज्यादा ध्यान जा रहा है कोई भी weakness अभी बिलकुल नहीं दिखाए पड़ी अभी भी market के जो breath है strong है अभी भी जो levels है वो उपर के आने बच्चे हुए ऐसा यहां से लगता है बट वो सीधे बिलकुल नहीं आएंगे बीच बीच में कुछ hiccups भी आएंगे कुछ consolidation भी होगा और धीर धीरे market अपने हिसाब से ही आगे बढ़ेगा तो इस week में हमें यह समझ मा रहा है यहां से consolidation हो सकता weekly के time frame में इतना समझ आ रहा है अगर इसी चीज़ को one day में समझनी कोशिश करें अब आप यहां पे देख सकते हो last के four days में क्या हुआ है सिर्फ consolidation हुआ है उससे जादा कुछ भी नहीं हुआ अब ऐसे मैं समझ लेते है single view देखे जाते हैं यहां से क्या-क्या हो सकता है single view में दो range निकल के आ रही है जिस range के अंदर nifty कारुबार करता हुआ मैं दिखाई पर सकता है पहला जो है 17,250 से लेकर 17,400 के बीच में यह है एक छोटी range जिसके बीच में हमें consolidation होते वे दिखाई पर सकता है और जो बड़ी range है exactly जिसके बीच में nifty को काम करना होगा इस week में 17,200 से लेकर 17,500 के बीच में यह एक ऐसी level है जहां nifty अगर जाएगा यह बड़ी range में जाएगा otherwise छोटी range में ही यह consolidate कर सकता है तो इसलिए इन range के उपर आप discuss या फिर discuss कर सकते हो अपने advisor के साथ या फिर अपनी research कर सकते हो अगर इसी चीज़ को हम 2R में समझने कोशिश करें आप यहाँ देख सकते है बागे सारी चीज़े एक second जिस range के हम बात करने वो range है आपके सामने 10 level यह है 200 के level जहां पर nifty support लेगा और यह 400 हम बात करें maximum जो बड़ी range होगी 500 के आसपस मतब कुल मिलाके हमारे पास यह वो range होगी जिसके बीच में nifty इस वी काम कर सकता है यह रही बड़ी range और छोड़ी range के आपके सामने यह रहा है यहां से लेकर यहां तक तो बिलकुल levels बिलकुल सही है nifty के लिए अब as of now कुछ consolidation हो सकता है यहां पर इस वी के गरम बात करें बाके levels अभी भी दूर के हमें थोड़ा से दिखाई पर सकता है लेकिन जिस level के आसपस है यहां पर long time investing के लिए यहां से सही time नहीं है हाँ short time trading का हम कर सकते है momentum को play कर सकते है लेकिन जो अपना stop loss है उसको proper use करके जो अपने rules है उनको proper follow करके otherwise as of now weakness नहीं है लेकिन ऐसा भी aggressive होने की जरुवत नहीं है कि हम यहां से पूरा aggressive हो जाए और उसके बाद कोई भी rules follow ना करें और कहीं ऐसा ना हो किसे share में या फिर market के हम near top या फिर top में आस top के आसपस फर्ज जाए इसलिए थोड़ा सा safe रहने की जरुरत भी है rules को strictly follow करने की जरूरत है यह रहा है निफ्टी का view अगर इसके बैंक निफ्टी को समझने कोशिश करें बैंक निफ्टी के उपर जम करें इससे पहले जो हमने निफ्टी में जितने ही बातें की है निफ्टी का तो लेवल साब समझ गए एक range समझ गए लेकिन जो stock specific हैं उनमें action भरपूर रह सकता है इसलिए जो अच्छे valuation पर अभी भी मिल रहे है या फिर अच्छे support के आसपा जो जो शेर मिलने उनमें अच्छी हमें तेजी भरपूर दिखेगी इसलिए वहां ये range mount का concept apply नहीं होगा इसलिए इसके उपर भी आप ध्यान रख सकते हैं तो उसके बाद हम focus करता है bank nifty के उपर bank nifty की जो last candle बनी है वो color red है उसका color red होने के बाद बुलिश candle हमें बनते हुए यहां से दिखाई पड़ रही है तो एक चीज तो यह रहा अगर हम bank nifty की range को समझने कोशिश कर रहे हैं यहां पर अगें दो range हमाले निकल के आती है एक छोटी range और एक बड़ी range जो हो सकती इस week के लिए तो यहां पर पहले हमें क्या समझ मारा जो बड़े लंबे time से निफ्टी के अगर हम बात करें बैंक nifty के बात करें अब जो एक level को break नहीं कर पा रहा था इस level के आसपास उसी level के आसपास दीरे-दीरे ही सही लेकिन यह उस level के आसपास पहुंच चुका है और वह level हमें क्या दिखाए पड़ रहा है वन डे के टाइम फ्रेम में अब आप यहां देख सकते हो सबसे पहले रेंज को find out करने कोशिश करते हैं बड़ी रेंज जो हो सकती है नीचे की 36,000 यह एक important support का काम करने वाला है bank lift में जब भी आएगा अगर आया जब भी आएगा जिस दिन भी आएगा रुकेगा नहीं हो पर बड़ी शॉट टाइम के लाएगा और वहां से buying आपको immerse होते वे दिखाई पड़ेगी यह रही फॉस से थर्टी 36 से लेकर 37 के बीच में और हम बात करें छोटी यह तो छोटी रेंज है अगर हम बड़ी रेंज के बात करें यह आन उसके बाद 37,500 तक के लेवल हमें दिखाई पड़ सकते हैं इसलिए इन लेवल के उपर आप नजर रख सकते हैं अगर इसी चीज़ का हम समझने कोशिस करें वन डे के एक सेकेंड वन डे के बाद टू आर में अब आप यहाँ देख सकते हो क्या हुआ यहाँ पर आप फोकस कीजिए इसके इंपोर्टन सपोर्ट के उपर हमने तो बात करें 36,000 की लेकिन वहाँ आया इस वीक तो बिल्कुल नहीं आया बैंग निफ्टी में नजर बनाके रख सकते हैं अधर्वाइस बैंग निफ्टी का और निफ्टी का ऐस अफ नाव जो ट्रेट सेट अप है वह बिल्कुल दिखाए पड़ा है बहुत ही सिंपल दिखाए पड़ रहा है अप्शन ट्रेडिंग में या फिर हम इंट्राडे बेसस पर जो भी हम ट्रेड लेते हैं बड़ा ही सिंपल दिखाए पड़ रहा है अगर यहां पर ओपन होगा तो यहां क्लोज हो सकता है यहां क्लोज होगा तो इस बीच में जब तक यह लेवल ब्रेक नहीं होगा तो इसमें no trade zone है बहुत सिंपल दिखाए पड़ रहा है as of now क्योंकि trend intact है uptrend में बनाओ है larger trend इसलिए बहुत ज्यादा tension लेने के जरुवत नहीं है लेकिन aggressive भी नहीं होना है यह भी हमें ध्यान लखने की जरूरत है क्योंकि अच्छी rally आ चुक है अगर हम rule को follow करेंगे rule को follow करने से क्या होगा यह जरूर हो सकता है आप 150 point की rally miss कर दो यह जरूर हो सकता है किसे stock में थोड़ा सा 2-4% और उपर भाग जाए लेकिन यह जरूर हो सकता आपका capital जो है वो बचा रहेगा अगर कभी market में sudden fall आता है या फिर जो हम near top या फिर top के आसपास फच जाए लेकिन as of na global market strong है and our market strong है अगर कहीं से weakness की या फिर कहीं से tension की खबर है वह है कोविट कोविट के जो वेव जो थाड़ वेव है उसके थोड़ इस expectation बन रही है हर जगे से news आ ही रही है बट उसका भी प्लस पॉइंट यही है कि vaccination बड़े तेजी से चलता है तो इसलिए इन दोने news के उपर हमारी नज़र डेली बेसिस पे होनी ही चाहिए इन सबके बाद focus करते हैं शेयर के उपर वो concept 5 शेयर है जो इस week आपके focus पे होना चाहिए यहां तो आप सभी के साथ 5 शेयर discuss हो रहे हैं members के साथ और private channel वाले के साथ कई जारे शेयर daily basis पे शेयर होते रहते हैं कभी 5 या 6 तो एक दिन में जिस सबसे market हमें opportunity देता है इसलिए extra learning के लिए आप join button भी consider कर सकते हैं आपको उसके सारे links description में भी मिल जाएंगे and उस join button चैनल पर भी मिल जाएगा तो पहला stock है कजारिया जिस level के आसपास है या फिर ये बात करें पिछले एक breakout के बाद एक level के आसपास अभी कुछ दिनों से consolidate कर रहा है आप यहां पर देख सकते हैं एक ही price के आसपास बिलकुर एक range में फस्ट चुका है इसलिए share यहां पर कभी भी हमें breakout दिखा सकता है अ होना चाहिए जब भी बॉक्स से बाहर निकलता है तो किस तरफ निकलता है अपर अपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ यह breakdown होता है लेकिन as of now trend strong है उपर के level अभी भी देखे जा सकते है इसलिए पहला share हमारे prime focus पे होना चाहिए current जो prices का 1188 के आसपास है current price भी अच्छा है ऐसे में थोड़ा सा मिल जाता है हमें नीचे 1150 और गुड है यहां पर और भी अच्छा price हो जाएगा यानि 1150 के आसपास तो इसके ओपर आपके prime focus पे होना चाहिए आफ्टर कजारिया हम बात करें seconds here के ओपर जिस लेवल के आसपास यह आपको दिखाई पड़ रहा है यानि एक अच्छे लेवल के आसपास दिखाई पड़ रहा है अपने important support से bounce back करने कोशिश कर रहा है कुछ time इसने बताया बिताया है एक level के आसपास जो निकल किया रहा 4500 से उपर closing देना शुरू कर देगा अच्छा अपमूब को इक अपमूब इसमें देखा जा सकता है 4750 तक के level भी हमें दिखाई पर सकते हैं इसलिए शेर हमारे prime focus पे होना चाहिए तर्ड जो शेर रहेगा हमारे prime focus पे रोजारी बायोटेक एक बहतरीन शेर है जिस लेवल के आसपास हमें टॉनिडे में के आसपास सपोर्ट लेने कोशिस कर रहा है इसमें अच्छा आपमूब देखा जा सकता है अगर यह टॉनिडे को ब्रेक करता है तब ही हमें नीचे के बनी है वो अप्ट्रेंड की ही बनी हुई है इसलिए थर्ड शेर जो आपके prime focus पे होना चाहिए अभी की जो इसकी closing है 1394 के आसपास रफली बात करने 1400 के आसपास है अगर गिरावट में मिल जाता है थोड़ा से 1300 से नीचे 1350 के आसपास वो तो और अच्छे बात है लेकिन current price भी अच्छा है इसलिए यह आपके focus पे होना चाहिए तीन के बाद चौता जो शेर हुआ है banking sector से EU bank इसमें अच्छा correction देखा गया था लेकिन अब एक लेवल के आसपास में consolidation शुरू हो चुका है यहां से गिरावट थमते हुए नजर आ रही है इसके अपर और डिटेल वी भी हमें दिखाई पड़ सकते हैं इसलिए यह शेर हमार प्राइम फोकस पे होना चाहिए यह तो short ring के हम बात कर रहें 1300 लेवल उसके लाद otherwise इसके target बहुत दूर के है डिपेंड करता कि आप कितने time horizon के लिए इसको खरीद रहे है या फिक कितने time horizon तक अपने portfolio में इसको जग करें या फिर हम बात करें दो कुकर कौन सा बहुत बहुतरीन कुकर होगा प्रस्टी सका या फिर है या फिर दूसरा इसलिए आपको वीडियो देखना चाहिए इसके अलावे और भी कुछ चेंज किये हैं आप एक बार जरूर देखेएगा अगर हम बात करें इसमें इस शेयर ने बड़े ही अच्छी रैली दिया पास्ट में रिसेंट पास्ट के बात करें पिछले एक महीने में या फिर बात क पर आपको नजर रखना जरूरी हो जाता है यह बहुत जल्दी अगर हमें इस लेवल से उपर जाता हुए दिखाई पड़ता है जो इसका रिसेंट का हाय है यहां पे फाइव ताउसंड इस तो और भी उपर के लेवल दिखाई पड़ सकते हैं इसलिए इस लेवल के आसप यह तो एक पॉसिबिल्टी है कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन एस अफनाव कहीं वहीकने से बिलकुल भी नहीं है इसलिए चाहे तो इस लेवल के आजवास फॉस्स यहां पर हम एक्जिट कर सकते हैं बुक कर सकते हैं और उसके बाद देखने देते हैं शेर कहां जाता है अब इन में तब तक क्यानी जब तक कल मार्केट ओपन होता है आप अच्छे से अपनी रिसर्च कीजिए उसके बाद ही कोई फाइनल डिजिजन लीजेगा तब तक इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें लाइक कर सकत में सारी डिटेल आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम का भी लिंग मिल जाएगा उसे भी आप जॉइन कर सकते हैं तेंक्यू सो मच